हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नजर आ रही है। कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। फिंगर्स यहाँ पर काफी थिक नजर आ रही हैं और फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं जो इंडिकेट करती हैं काफी फ्रेंडली नेचर को और काफी अच्छी एनर्जी और स्टेमिना को। इस तरह की सीधी रेखाएं आपको लगभग सभी फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही होंगी। और थिकनेस आप यहाँ पर देख सकते हैं जो इनकी फिंगर्स के बेस फैलेंजेस हैं यहाँ पर काफी थिक नजर आ रहे हैं। और अगर हम फिंगर्स की लंबाई की बात करें तो यहाँ पर सूर्य फिंगर की लेंथ काफी अच्छी है। अगर हम कंपेयर करते हैं बृहस्पति फिंगर के साथ, बृहस्पति फिंगर यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट होती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं लीडरशिप क्वालिटीज में वीकनेस आती है और फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में भी थोड़ी सी कमी रहने के चांसेस रहते हैं। और सूर्य फिंगर का अच्छी लेंथ में होना क्रिएटिविटी को बढ़ाता है और ऐसे व्यक्ति का सोशल सर्कल भी काफी अच्छा रहता है, क्योंकि यहाँ पर जो इनकी सन फिंगर है काफी अच्छी लेंथ में है और शनि फिंगर के फर्स्ट फैलेंज के हाफ को भी क्रॉस कर रही है। अच्छी लंबाई होने की वजह से ऐसा व्यक्ति एडवेंचरस होता है, रिस्क टेकर होता है। लाइफ में बड़े डिसीजंस लेते समय भी ऐसे व्यक्ति कई बार रिस्क ले बैठते हैं। और इवन इस तरह की लंबी फिंगर होने की वजह से ऐसा व्यक्ति अपने पैसे को भी रिस्क वाली जगहों पर इन्वेस्ट कर सकता है। जिस तरह से शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज है, ऐसी जगहों पर जहां पैसा डूबने के चांसेस भी हों, ऐसी जगहों पर रिस्क लेकर भी इन्वेस्टमेंट्स करने की व्यक्ति की नेचर रह सकती है। और आप देख सकते हैं शनि फिंगर यहाँ पर बिल्कुल स्ट्रेट है। शनि फिंगर यहाँ पर काफी स्ट्रेंथ में नजर आ रही है, जिस वजह से हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर रहेगी और अपनी इसी नेचर की वजह से ये लाइफ में काफी अच्छी तरक्की भी कर पाएंगे। आगे देख सकते हैं मरकरी फिंगर को, यहाँ पर मरकरी फिंगर भी काफी अच्छी स्ट्रेंथ में नजर आ रही है। आप देख सकते हैं लेंथ को, मरकरी फिंगर की जो लेंथ है वो सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है। बिल्कुल स्ट्रेट फिंगर यहाँ पर काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को इंडिकेट करती है। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफी स्ट्रांग रहता है जिनकी मरकरी फिंगर काफी अच्छी लेंथ में हो। तो चलिए आगे देखते हैं, आगे देखते हैं इनके माउंट्स को। यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है।
जिसमें आप देख सकते हैं गुरु फिंगर थोड़ा सा लो सेट होता है और इवन मरकरी फिंगर भी, मरकरी माउंट भी यहाँ पर थोड़ा सा लो सेट होता नजर आ रहा है, जिस वजह से थोड़ी सी शाई नेचर रहने की संभावना रहेगी। और बृहस्पति फिंगर का लो सेट होना कहीं ना कहीं लीडरशिप क्वालिटीज को नॉलेज गेन करने में भी कुछ दिक्कतें लाता है, लीडरशिप क्वालिटीज में कमी रह सकती है और इवन फैमिली की तरफ से सुख मिलने, मिलने में थोड़ी कमी आती है जब बृहस्पति माउंट वीक हो या लो सेट हो। ऐसे व्यक्ति को अपने घर से दूर रहने, रहना पड़ सकता है स्टडीज के दौरान या फिर जॉब के दौरान, इस तरह के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। और यहाँ पर ओवरऑल अगर बृहस्पति माउंट को देखा जाए तो बृहस्पति माउंट के ऊपर मुझे एक हल्का स्क्वायर बनता नजर आ रहा है यहाँ पर कुछ इस एरिया में, जो काफी अच्छी प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है। किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम लाइफ में आए, खास तौर पर रिलेशनशिप से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसमें यह प्रोटेक्ट करने की भी काबिलियत रखता है इस तरह का स्क्वायर। तो यहाँ पर कोई भी चिन्ह होना, जैसे स्क्वायर का चिन्ह है या इसके अलावा क्रॉस का चिन्ह हो या स्टार का चिन्ह हो, यहाँ पर ऐसे कोई भी चिन्ह होना काफी लाभदायक माने जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर प्रोग्रेस लाइंस नजर आ रही हैं, कुछ इस तरह की रेखाएं आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ उठती हुई। इस तरह की रेखाएं व्यक्ति को लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस दिलवाती हैं। तो यहाँ पर मुझे प्रोग्रेस की कोई भी कमी नजर नहीं आ रही। आगे देख सकते हैं आप इनके शनि माउंट को। शनि माउंट यहाँ पर अंदर की तरफ दब रहा है, आप देख सकते हैं यह जो एरिया है शनि माउंट का, अगर यह डिप्रेस्ड हो तो इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति को लाइफ में काफी मेहनत करनी पड़ती है, काफी ज्यादा हार्डवर्क बढ़ जाता है जब भी शनि माउंट वीक हो। और साथ ही साथ हम भाग्य रेखा को भी देखते हैं जो यहाँ पर बहुत अच्छी है। भाग्य रेखा का स्ट्रांग होना लाइफ में कंफर्ट्स भी देगा, लेकिन जो भी चीजें हैं, जो भी अचीवमेंट्स हैं, वो बिना हार्डवर्क के यहाँ पर इनको नहीं मिलती हुई दिखाई दे रही, क्योंकि शनि माउंट का अंदर की तरफ दबना व्यक्ति की लाइफ में हार्डवर्क भरता है। तो आप देख सकते हैं इनकी शनि रेखा को। शनि रेखा की लेंथ यहाँ पर काफी अच्छी है, एक स्ट्रॉन्ग फेट लाइन कुछ इस तरह से ऊपर तक पहुँचती हुई, जिसमें यहाँ पर दो जगह पर कुछ रेखाएँ इसको क्रॉस कर रही हैं, जो एक लाइन है लगभग 38 के आसपास की एज में और दूसरी यहाँ पर 56 और 7 के अराउंड एज में भी थोड़ा सा डिस्टर्ब करती हुई कुछ फाइनेंशियल इश्यूज का सामना यहाँ पर इन्हें करना पड़ सकता है। ओवरऑल एक अच्छी भाग्य रेखा व्यक्ति को हर तरह के कंफर्ट्स तो जरूर देती है। तो भाग्य रेखा में यहाँ पर कोई कमी नहीं है, सिर्फ ऑब्स्टेकल लाइंस यहाँ पर थोड़ी सी नजर आ रही हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ट्रायंगल बन रहा है जिसको मनी ट्रायंगल कहते हैं, लेकिन कंप्लीट नहीं हो पा रहा है। ये आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यह जो नीचे से ऊपर की तरफ जाने वाली रेखा है यह भाग्य रेखा कहलाती है, और दूसरी रेखा जो ट्रायंगल के लिए हमें चाहिए वो है माइंड लाइन, जो यहाँ से ऊपर से नीचे की तरफ आपको आती हुई दिखाई देगी। और तीसरी जो लाइन ट्रायंगल के लिए चाहिए होती है वो होती है Mercury Line, जो यहाँ पर अनकंप्लीट है, कुछ इस तरह से यह रेखा चल रही है, जिसकी वजह से थोड़ा सा ट्रायंगल यहाँ पर खुलता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन अगर इसकी इस दूसरी रेखा को देखा जाए, यहाँ पर यह रेखा इस ट्रायंगल को कुछ हद तक कंप्लीट करिए। थोड़ी सी वीक लाइन है, लेकिन ट्रायंगल का किसी भी रेखा से, खास तौर पर जो मरकरी माउंट की तरफ बढ़ने वाली रेखाएँ हैं, इस तरह की रेखा से कंप्लीट होना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति धीरे-धीरे अपनी लाइफ में काफी सारी धनराशि जमा कर लेगा। तो ओवरऑल यह एक अच्छा चिन्ह है यहाँ पर इनके हाथ में जो बन रहा है। आगे देखते हैं इनके सूर्य माउंट को। सूर्य माउंट जो हमें नेम एंड फेम दिलवाते हैं, और यह भी बहुत ज़रूरी रह जाता है कि सूर्य रेखा अगर अच्छी लंबाई में मौजूद हो तो व्यक्ति को ज़्यादा नेम एंड फेम मिलेगा। तो यहाँ पर सूर्य रेखा मौजूद है लेकिन बहुत ज़्यादा लंबाई में नहीं है। भाग्य रेखा खासतौर पर यह रेखा जो है इनकी हार्ट लाइन के ऊपर से ही शुरू हो रही है। यह जो हार्ट लाइन है इसके ऊपर से इस रेखा का शुरू होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति को जो रिकॉग्निशन है सोसाइटी में वो ओल्ड एज में यानी 60 के बाद की एज में ज़्यादा मिलती है। अगर हम कंपेयर करें उनकी प्रीवियस एज को, तो यहाँ पर एक अच्छा चिन्ह है कि इनकी सन लाइन बन रही है, लेकिन साथ ही साथ यह जो माउंट है यह बहुत ज़्यादा उभरा हुआ नहीं है, अंदर की तरफ दबता हुआ सूर्य माउंट जो ऑब्स्टेकल्स भी देता है। और यहाँ पर एक से ज़्यादा रेखाएँ मौजूद है, आप देख सकते हैं एक सीधी लाइन है, उसके साथ साथ दो तीन छोटी छोटी रेखाएँ और हैं जो ऐसे व्यक्ति की क्रिएटिविटीज को शो करती हैं। एक से ज्यादा तरह की क्रिएटिविटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रह सकती है, जिसकी वजह से ऐसा व्यक्ति खुद भी थोड़ा सा कंफ्यूज्ड रहता है अपने करियर के चुनाव को लेकर और इवन अपनी क्रिएटिविटी के चुनाव को लेकर कि कौन सी क्रिएटिविटी को लेकर आगे बढ़ना है। और लाइफ में अगर कुछ क्रिएटिव ऐसे व्यक्ति करते हैं तो इन्हें नेम एंड फेम जरूर मिलता है। और आप देख सकते हैं जो इनका माउंट ऑफ मरकरी है इसके ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएँ हैं। यह रेखाएँ यहाँ पर काफी बेनिफिक मानी जाती हैं। इस तरह की रेखाएँ जिन्हें हम मेडिकल स्टिग्माटा का नाम देते हैं, जिनके भी हाथ पर ऐसी रेखाएँ होती हैं, ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा सिंपैथेटिक नेचर रखने वाले होते हैं, दूसरों की हेल्प करने वाले। और इवन बहुत से लोग जिनके हाथ पर ऐसा मेडिकल स्टिग्माटा बनता है किसी ना किसी तरह से मेडिकल फील्ड से जुड़ जाते हैं और लोगों की हेल्प करते हैं, लोगों को सर्विस देते हैं। लेकिन जरूरी नहीं होता कि हर वो व्यक्ति जिसके हाथ पे मेडिकल स्टिग्माटा बन रहा है वो मेडिकल फील्ड में ही जाए। ऐसे व्यक्ति सोशल वर्कर हो सकते हैं, एनजीओज बना सकते हैं या किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ सकते हैं जो लोगों की हेल्प करती हो। तो इस तरह का मेडिकल स्टिग्माटा व्यक्ति को सिंपैथेटिक टाइप की नेचर देता है और लोगों को हील करने की कैपेसिटी देता है। तो यहाँ पर इस तरह की खूबियाँ भी इनके अंदर रहेंगी जो जिसकी वजह से लोग इनसे सलाह मशवरा करना पसंद करेंगे, क्योंकि यह मर्करी माउंट को भी स्ट्रेंथ देता है मेडिकल स्टिग्माटा, और ऐसे व्यक्ति की कम्युनिकेशन काफी अच्छी हो जाती है और ऐसा व्यक्ति अपनी काउंसलिंग से, अपने सलाह मशवरे से लोगों को हील कर सकता है। और यहाँ पर इनकी जो Mercury Line है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, जैसे मैं ऑलरेडी आपको मैंने ड्रॉ करके दिखाई थी ये लाइन, दोबारा से ड्रॉ कर रहा हूँ।
यह जो रेखा है एक स्ट्रेट अगर लाइन यह बन जाए तो बहुत अच्छी होती है, लेकिन यह यहाँ पर इस तरह से ओवरलैपिंग के साथ ऊपर की तरफ बढ़ रही है, जो कहीं ना कहीं बिजनेस एक्यूमेन को थोड़ा सा वीक कर रही है और खास तौर पर यह हेल्थ के लिए रेखा अच्छी नहीं रहती और व्यक्ति को लिवर संबंधी प्रॉब्लम्स, डाइजेशन रिलेटेड दिक्कतें और खासतौर पर इंटेस्टाइन्स में भी कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। जिस तरह से इंटेस्टाइन्स में एसिडिटी की वजह से अल्सर्स बन जाते हैं या लीवर से रिलेटेड डाइजेशन संबंधी दिक्कतें भी यह रेखा इंडिकेट करती है। तो कुछ इस तरह की दिक्कतों का भी इन्हें लाइफ में सामना करना पड़ सकता है इस ब्रोकन और ओवरलैप्ड Mercury Line होने की वजह से। आगे देख सकते हैं इनकी मेजर लाइंस को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो लाइन ऑफ हार्ट है कुछ इस तरह से एक अच्छे कर्व में नजर आ रही है और यहाँ पर कुछ इस तरह का चिन्ह जिसको हम we symbol कहते हैं वो भी इनके हाथ में बनता हुआ, जो प्रोग्रेस के लिए काफी अच्छा माना जाता है। उसके अलावा आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के हल्के आइलैंड्स यहाँ पर इनकी हार्ट लाइन में बनते हुए और कुछ बारीक रेखाएँ यहाँ पर नीचे की तरफ चलती हुई जो इंडिकेट करती हैं कोई कहीं ना कहीं यहाँ पर माइनर इश्यूज का सामना करना पड़ सकता है। हार्ट की फंक्शनैलिटी को लेकर, ब्लड प्रेशर के फ्लो को लेकर कुछ दिक्कतें इन्हें लाइफ में ओल्ड एज में आ सकती हैं, क्योंकि यहाँ पर कुछ हार्ट लाइन इनकी अफ्लिक्ट होती हुई नजर आ रही है। और जो इनकी माइंड लाइन है वो काफी ज्यादा झुकी हुई है नीचे की तरफ, जैसे आप यहाँ से देख सकते हैं सीधा चलती हुई ये रेखा अचानक से डिप लेकर चंद्र एरिया की तरफ बढ़ रही है। इस तरह से जब भी माइंड की लाइन झुककर मून एरिया की तरफ बढ़े तो ऐसा व्यक्ति काफी ज्यादा इमेजिनेटिव होता है, कल्पनाएँ करता रहता है और ऐसे व्यक्ति के भीतर क्रिएटिविटी काफी अच्छी आ जाती है अगर उन कल्पनाओं को यूज करे, कुछ चैनलाइज कर कर कुछ क्रिएटिव काम करे, जैसे किसी तरह का आर्ट से रिलेटेड काम या कोई राइटिंग या कुछ भी ऐसा जिसमें व्यक्ति अपनी इमेजिनेशंस को यूज कर सके, उस लिहाज से यह रेखा काफी अच्छे फल देती है। अदरवाइज इस तरह की झुकी हुई रेखा होने की वजह से व्यक्ति को तनाव रह सकता है, डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम का भी सामना करना पड़ सकता है। ओवरऑल यह रेखा काफी अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से माइंड इनका काफी शार्प रहने वाला है। आगे देखते हैं इनकी लाइफ लाइन को। लाइफ लाइन यहाँ पर काफी अच्छी लंबाई में है, जो यहाँ पर 90 के आसपास की एज को इंडिकेट करती है। काफी डीप कट इनकी लाइफ लाइन आप देख सकते हैं इस तरह की रेखा जो एक कंप्लीट वीनस माउंट को एनसर्कल कर रही है और इस एरिया में यहाँ पर इस तरह का चिन्ह इंडिकेट करती हुई यह जो चिन्ह फिश टाइप का चिन्ह केतु एरिया के ऊपर बनता है, यह काफी लकी माना जाता है। इसकी वजह से ऐसे व्यक्ति विदेश यात्राएँ कर सकते हैं, सडन वेल्थ गेन्स होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं और ऐसे व्यक्ति को इनहेरिटेंस मिलती है जिनके हाथ पर केतु एरिया के ऊपर ऐसा चिन्ह हो। और आप देख सकते हैं यहाँ पर मंगल लाइन अंदर की तरफ मौजूद है। इस तरह की मंगल लाइन का होना व्यक्ति के लिए काफी लाभदायक रहता है। ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना सकता है। प्रॉपर्टी से संबंधी कोई काम हो तो इस जिनके हाथ पे यह रेखा होती है ऐसे व्यक्ति को वो काम शुभ फल देते हैं और ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में अपनी मेहनत के बलबूते पर भी काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना लेता है। और यहाँ पर कोई मेजर इशू, हेल्थ इशू मुझे नजर नहीं आ रहा इनकी लाइफ लाइन से, लेकिन डिक्लाइनिंग जो रेखा है इनकी माइंड की वो यहाँ पर कुछ तनाव, कुछ मूडी टाइप की नेचर, कुछ एंग्जाइटी को इंडिकेट करती है। अदरवाइज इनकी रेखाएं काफी अच्छी हैं इनके हाथ में, जो यहाँ पर काफी पॉजिटिव फल देने वाली नजर आ रही हैं। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में। मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।